Dear partners, digital India portal में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आप सभी के लिए एक शानदार वीडियो लाया हूं और एक बहुत ही बड़ी खुशखबरी लाया हूं। अगर आप डिजिटल इंडिया पोर्टल में डिस्ट्रीब्यूटर या डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं तो आप डिजिटल इंडिया पोर्टल के माध्यम से आधार सेंटर ले सकते हैं। साथ ही साथ आप बैंक का सीएसपी भी ले सकते हैं, यानी बैंक का बीसी कियोस्क पॉइंट आप लेना चाहते हैं तो डिजिटल इंडिया पोर्टल से आसानी से यहां से मिल जाएगा। तो आप सभी को फिक्र करने की जरूरत नहीं है, आपका डिजिटल इंडिया पोर्टल आप सभी के लिए आधार सेंटर और सीएसपी जैसी बड़ी सर्विस को ला चुका है। तो मैं आप सभी को इस वीडियो में बताऊंगा कि आप कैसे डिजिटल इंडिया पोर्टल के माध्यम से आधार सेंटर व सीएसपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं, कितना आपका चार्ज लगेगा अप्लाई करने में, कितना आपको उस पर बेनिफिट मिलेगा और क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स आपको उसमें देने होंगे और कहां पे आप अपना सेंटर चला सकते हैं। तो पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको पूरी जानकारी समझ में आ सके। सबसे पहले दोस्तों आप सभी को बताना चाहूंगा कि आप आधार सेंटर व सीएसपी लेने के लिए आपके पास डिजिटल इंडिया पोर्टल की डिस्ट्रीब्यूटर या डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आईडी होनी चाहिए। दूसरा, अगर आपके पास आईडी है तो आपको लॉगिन करना है अपनी डिस्ट्रीब्यूटर और डिस्ट्रिक्ट मैनेजर आईडी को। जैसा कि यहाँ पे आप देख रहे होंगे मैंने डिस्ट्रीब्यूटर आईडी को अपने लॉगिन किया हुआ है। लॉगिन करने के बाद आप सर्विसेज में जाएंगे तो यहाँ पे आपको आधार सेंटर अप्लाई और सीएसपी का ऑप्शन मिलेगा, जो कि आपको पहले नहीं मिल रहा होगा। अब यहाँ पे कंपनी द्वारा जो है यहाँ पे आपको ऑप्शन दे दिया गया है जहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं आधार सेंटर अप्लाई का। आधार सेंटर अप्लाई करने में आपको यहाँ पे आप देख रहे होंगे documents, Aadhaar NSEIT operator supervisor certificate, इन दोनों में से ऑपरेटर या सुपरवाइजर में से कोई भी एक सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए जो कि तीन महीने का अंदर हो, का हो। आपके पास laptop, colour printer, single fingerprint scan device, single IRIS scan device, TFT monitor device और जीपीएस, यह सभी मैंडेटरी है कि आपके पास यह होना चाहिए। उसके बाद ही आप आधार सेंटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद आपको यह फॉर्म फिलअप करना है जिसमें आपको अपना नाम, अपना मोबाइल नंबर, आधार से जो आपका मोबाइल नंबर लिंक है वो यहाँ पे डालना है, अपना आधार नंबर डालना है, आप मेल है या फीमेल वो, ईमेल आईडी डालनी है, अपना स्टेट डालना है, डिस्ट्रिक्ट डालना है, अपनी शॉप का एड्रेस डालना है जहां पे आपकी शॉप है, अपना परमानेंट एड्रेस डालना है। उसके बाद आपके पास आधार का सुपरवाइजर या ऑपरेटर सर्टिफिकेट है या नहीं, अगर आपके पास नहीं है तो हमारी टीम यहां से आपको मदद करेगी और आपको आधार सुपरवाइजर सर्टिफिकेट दिलवाने में तो आप यहाँ पे नो करके भी अप्लाई कर सकते हैं। पुलिस वेरिफिकेशन सर्टिफिकेट आपके पास अभी मौजूद है तो ठीक है, नहीं तो ये आप आसानी से एक हफ्ते के अंदर बनवा सकते हैं। Laptop, colour printer, fingerprint device, इसे यस या नो में करना है, आपके पास है या नहीं, उसके अकॉर्डिंग हमारी टीम यहाँ से आपको गाइड और हेल्प करेगी कि आपके पास अगर यह सामान नहीं है तो इसमें आप क्या कर सकते हैं। जब इस फॉर्म को आप सबमिट करेंगे सारी डिटेल्स फिल करने के बाद, तो फाइव फोर्टी नाइन रुपीज आपका चार्ज लगता है Aadhar Center Apply करने का, जो कि आपको गवर्नमेंट की फीस है। तो आप ये फाइव फोर्टी नाइन रुपीज जब पे करेंगे, उसके बाद यहाँ से आपका सेंटर के लिए एप्लीकेशन यूआईडीएआई के ऑफिस में सारे डॉक्यूमेंट्स हमारी बैकएंड टीम वेरीफाई करती है और वेरिफिकेशन करने के बाद आपके पास सब कुछ है, उसके बाद हमारी टीम आगे यूआईडीएआई को सेंड करती है। अगर इन फ्यूचर आपके पास इनमें से कोई डॉक्यूमेंट नहीं है या आपका एप्लीकेशन रिजेक्ट होता है तो ये फाइव फोर्टी नाइन रुपीज आपको रिफंडेबल है। ऐसा नहीं कि ये फाइव फोर्टी नाइन रुपीज आपको अलग से चार्जेस देना होगा, ठीक है। यह सभी डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। इसके अलावा Aadhar Center की जो किट होती है उसका चार्जेस आपको पे करना होता है, या तो आप मार्केट से भी खरीद सकते हैं या जब यूआईडीएआई का सेंटर आपको मिलेगा तब आपको खरीदना होगा। आप कंपनी से भी खरीद सकते हैं, लेकिन आपको वह जब देना है जब आपका यूआईडीएआई का सेंटर अप्रूवल हो जाएगा, उसके बाद ही। तो दोस्तों आशा करता हूं Aadhar Center के बारे में कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या है, सारी जानकारी आपको समझ में आ गई होगी। अगर नहीं समझ में आई है तो आप हमारे कस्टमर केयर एग्जीक्यूटिव से बात करके और इस जानकारी को समझ सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों सीएसपी के बारे में कि सीएसपी कैसे अप्लाई करेंगे, क्या चार्जेस आपका लगेगा, कौन-कौन से बैंक का सीएसपी आपको मिलेगा। सबसे पहले दोस्तों आपके पास रिक्वायरमेंट हम देख लेते हैं, जिसमें आपको 250 से लेकर 300 स्क्वायर फीट का आउटलेट यानी आपकी दुकान होनी चाहिए। एक काउंटर आपकी दुकान में होना मस्ट है। आपके पास आपकी दुकान में जो रूम हो जिसमें आप काउंटर आप रख रखा है, वहां 5 से 7 लोगों की बैठने की सीटिंग हो एक बार में, ठीक है। एक लैपटॉप और डेस्कटॉप दोनों आपके पास मौजूद है, या दो डेस्कटॉप भी हो तो कोई इशू नहीं है। Internet connectivity, broadband, dongle, wifi, ठीक है, या आपके पास होना चाहिए। ये नहीं कि आप अपने मोबाइल से कनेक्ट करके चला रहे हैं, आपका ब्रॉडबैंड या डोंगल या वाईफाई की सर्विस वहां पे होनी चाहिए। इंटरनेट बैकअप वहां पे होना चाहिए, यानी इन्वर्टर आपका लगा होना चाहिए। तो यह सारी चीजें आपके पास होनी चाहिए। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम भरना है, same mobile number, Aadhaar number, अपना जेंडर सिलेक्ट करना है, email ID, state, district, shop address, permanent address, आपके पास लैपटॉप डेस्कटॉप है या नहीं, कलर प्रिंटर, फिंगरप्रिंट आपके scanner device, GPS, CCTV camera.
यह सभी आपकी दुकान में होने चाहिए, तभी आप सीएसपी के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो आप जिस भी बैंक का सीएसपी लेना चाहते हैं उसके लिए हमारी टीम यहाँ से फाइल आपकी उस बैंक को सेंड करती है और आपका सीएसपी अप्रूवल कराने में आपकी मदद करती है। सीएसपी अप्लाई का चार्ज है उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए। अगर दोस्तों सीएसपी अप्लाई आप करते हैं डिजिटल इंडिया पोर्टल के माध्यम से, एक परसेंट आपका चांस होता है कि आपका सीएसपी अप्रूवल नहीं होता है और फेल हो जाता है, आपको नहीं मिल पाता है तीन महीने के अंदर, तो यह पैसा आपके वॉलेट में ही रिफंड कर दिया जाएगा और आपको कोई भी अप्लाई करने का चार्जेस नहीं लगेगा। तो आप सभी ने देखा दोस्तों कि अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर या डिस्ट्रिक्ट मैनेजर हैं डिजिटल इंडिया पोर्टल के, तो बहुत ही आसानी से आप सीएसपी और आधार सेंटर के लिए अप्लाई कर सकते हैं। हमारी टीम आपकी पूरी सहायता करेगी और आपका सेंटर दिलवाने में आपकी पूरी मदद करेगी। जो डॉक्यूमेंट्स आपके पास मौजूद नहीं होंगे उसमें हमारी टीम आपकी हेल्प करेगी वो डॉक्यूमेंट आपके पूरे करवाने में और आपको गवर्नमेंट से ये सर्विसेज दिलवाने में। दोस्तों आशा करता हूं आप सभी को इस वीडियो के द्वारा पूरी जानकारी समझ में आई होगी। अन्यथा आप हमारे कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करके जानकारी ले सकते हैं कि आप सीएसपी आधार सेंटर कैसे प्राप्त कर सकते हैं। डिजिटल इंडिया पोर्टल में बने रहिए दोस्तों। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली हर एक सर्विस की वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचता रहे। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही दोस्तों, तो हम फिर मिलेंगे आपसे बहुत जल्द।